जिलों की पुलिस से निराश होते फरियादी अब लखनों की ओर रुख करने लगे हैं हाल ही में हुए मुख्यमंत्री अवास पर आत्मदा के बाद जिले के फरियादियों को अब लगने लगा है कि राजधानी लखनों में ही उनकी फरियाद शाय सुनी जाए ताजा मामरा एटा जिले से सामने आया है जहां पुलिस की लापरवाही का शिकार हुए परिजनों ने अपने रिष्टेदार की हत्या के बाद एटा पुलिस पर आरूप लगाते हुए कहा कि मृत्तक रमेश चंद की हत्या का मुगदमा 2013 से अभी तक चल रहा है जिसमें आज तक अपराधियों की गिरफतारी नहीं हुए जीपियों के गांधी प्रतिमा पर धर्ना दे रहे मृत्तक रमेशन के परिजनों का ये आरोप है कि एटा पुलिस अपराधियों को संड्रक्षन दे रही है पुलिस ने साजहर रखती है